और लगातार हमने आपको यहाँ पर खबरे दिखाई हैं उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जिलों की पीली भीत का भी जिक्र यहाँ पर हम कर रहे थे हैं अभी जो सिती है वो कैसी है अभी इसलित बहुत अच्छी है पीली भी त्मारा पहला जिला जो कोरोना मुक्त हुआ था उसके बाद दूसरा जिला कल कुरोना मुक्त हुआ है बरेली जिसमें छे कुल कुरोना संक्रमित बरीज थे लेकिन वो सभी के सभी उनका टेस्ट नेगेटिव आ गया और वो घर चले गए तो दूसरा जिला ये कुरोना मुक्त हो गया हमारे रेंज का तीसरा जिला शाह जहां पूर है उसमें एक ही वेक्ती संक्रमित है जिसको कुरिंटाइन में रखा गया है उसके 14 दिन कल पूरे होंगे उसके बाद उसका टेस्ट किया जाएगा और हमें अमीद है कि वो भी कुरोना मुक्त जल्दी हो जाएगा बिल्कुल सर यह जो मौझूदा सिती अभी लॉकडाउन की चल रही है जो दूसरा यह फेस शुरुआ हुआ है उसमें लोग जो है कही न कही परेशान सडकों पर नजर आते हैं मज़़ों के हम बात करने और भी बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं उसके बाद जो कुछ रियायतों में अब आ गया है देकि शुरुआत में ऐसा हुआ था कि लोगों को यह जानकारी नहीं थी यह कुरोना वाइरस क्या है क्या है कैसे फैलता है क्या इसकी चेन है हवा से फैलता है पानी से फैलता बिल्कुल जानकारी नहीं थी तीन-चार दिनों में धीरे-धीरे जब जब को इसके बारे में जानकारी हो गई तो जनता ने सोयम अपने आपको सोशल डिस्टेंसिंग वो सोयम फालो करने लगे आपको एक छोटा सा एक्जाम्पिल ये बताए हैं जब प्रवासी मजदूर दिल्ली की सीमा से पैदल ही चल दिये उतर प्रदेश के अलग-अलग अलाकों में तो जो अपने गाउं में जब यह जा रहे थे तो गाउं में ओन गाउं के प्रधान ओंगाश के लोगों ने किसी को भी भीतर नहीं कुस्नेotal हैं ओनका सब डिली से आ पताने आपका संक्रोंत कैसा है पहले आप गाउं के बाहर जो हो स्कूल है प्रवारी स्कूल गाउं के लोगों ने अपने घरों में जाने की इजाज़त दी देखे इतनी अंडरस्टेंडिंग हो जाने के बाद हम उमीद करते हैं जनता इस बाद को अच्छी तरह समझ रही है इसकी जरुद क्या बढ़ती हुई नजर आती है आपको भी फिलाल देखें, मॉडल ऐसा कोई नहीं है मॉडल ऐसा कोई नहीं है कि कोई एक मॉडल पर्टिकुलर फालो किया गया देखें हमारे मानली मुख्रमंत्री जी ने इतनी वीडियो कॉन्फरेंसिंग की है पहली वीडियो कॉन्फरेंसिंग में उन्होंने प्रुमुक सची उचिकित्सा, स्वाज से प्रुमुक सची उचिकित्सा, सिक्षा, ACS होम, चीफ सेकर्टी इन सब लोगों को अपने साथ मीटिंग में रखा और सामने की तरफ जिले के SSP, DM, CMO और जितने भी कंसर्ण लोग हैं जिनसे ये सब समंदित हैं उनको बिठाया और पहली बार कुछ शब्ज जैसे Self Quarantine, Quarantine, Institutional Quarantine, L1 Facility, L2 Facility और मास्क, PP, कि ये पहली बार सब की जानकार हैं, जो डॉक्टर हैं वो सब जानते हैं लेकिन डॉक्टर के साथ उस पूरी टीम को भी ये बात जाननी जरूरी है, जो फिल्ड पे इन जो निर्देश हैं, मानी परधान मंत्री जी बार बार, TB पे आके कह रहे हैं, मानी मुक्र मंत्री जी कह रहे हैं, बार बार, तमाम लोग ऐसी बात कह रहे हैं, तो फिल्ड में जिनको पालन कराना है उनकी भी जानकारी में ये सारी बातें जब होंगी तो एक टीम वर्ट की तरह आदमी काम करेगा और इन सारे निर्देशों का जीरे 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 पालन करेगा कि कोई भूखा ना सोई जो सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता यहां पर नजर आती है मुख्यमंत्री की देखे मानी मुख्यमंत्री जी ने जिस दिन से राशन की डिलिवरी फ्री राशन की डिलिवरी होनी थी उसके एक दिन पहले भी वीडियो कॉंफिंसिंग की वीडियो कॉंफिंसिंग में उन्होंने सबको इसपस्ट निर्देश दिये कि कल से सरकारी सस्ते गल्ले की दुकानों में फ्री राशन बाटा जाएगा लेकिन राशन लेने वालों में सोशल डिस्टेंसिंग को फालो कराने की जो आदत है वो डलवानी पड़ेगी सभी राशन की दुकानों में मजिस्टेट्स और पुलिस की वेवस्था की गई चूने से वो गोले बनाए गए जो एक-एक मीटर की दूरी पे थे लोगों ने लाइन से थोड़ा समय जरूर लगा इससे लेकिन लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग को फालो करके और अपना अपना राशन लिया देखिए आज की तालीख में जो हमारा लक्ष है वो बहुत सपस्ट है हमें इस चेन को ब्रेक करना है इसके सेवा दूसरा कोई चारा नहीं है कोई उपाय नहीं है तो जब तक हम सोशल डिस्टेंसिंग को फालो नहीं कराएंगे इवन कोरोना मुक्त होने के बाद भी हमें सोशल डिस्टेंसिंग को इस टिकली फालो करना पड़ेगा ताकि हम उस चेन को डिस कंटिनू कर सके इसका ख्याल यहां पर रखना होगा भले ही वक्त वो जल्दी आए कि पूरी तरह से देश दुनिया कोरोना मुक्त हो जाए लेकिन एतिहात लगातार बरतने होंगे यह बहुत महत्वपूर्ण बातसर आपकी ओर से कही गई है बहुत-बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ जुड़े और यह तमाम बाते और जानकारिया जो है वो आपने आपर साथ